जये महाकालिवान जये इक्सिम्शानकाली जये नर्शिंग भगवान दोस्तों शिद्शिप्तंत्र में आपका बेहश श्वागत है क्रिप्या हमारे चैनल को सस्काइब करबा बैल आइकन दमाए हम आपके लिए भगवान नर्शिंग का ये बहुत ही पावरफुल बीज मंत्र लेके आए है सर्प्रकार के शत्रों को दमन करने के लिए सत्रों का भैखतम करने के लिए आपके प्राकरम के लिए आपके आत्म बिश्वास के ब्रग्दी के लिए सब्रकार की रक्षा के लिए ये भगवान नर्शिंग का बहुत ही शक्ति साली बीज मंत्र है इसको आपके लिए किशी भी शूर्य ग्रण पर चंद ग्रण पर होली जो होती है होली के दिन या फिर दीबा वली के शमय या पुखनक चत्त में आप इसके जाप करने से आपको बेहद लाग होगा दक्षर दिशा में बैठिये आप कम मलासन पर बैठें दक्षर दिशा की तरह को मूग कर लें रखते चंदन या मूगे की माला से प्रती दिन आपको इसका एक हजार बार जाप करना है एक हजार बार जाप करने से इसमें अद्बुत शक्ति पैदा हो जाती है ये जो भगवान नर्शिंग है बहुत ही शक्ति शाली भगवान है जैसा उनका नाम है बैसा उनका काम है चमतकारिक देपता है भगवान नर्शिंग का ये श्रोम बीज मंतर है यह बीज मंतर भगवान बिश्नु के जो आवतार है नर्शिंग उनका है श्रोम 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 यह बीज है जैसे किसी पौधे का जैसे आम का पौधा है उसका बीज आम का बीज डालते जमीन में या चने का बीज डालते हैं तो उससे फल की प्राप्ती होती है और फल से अनेख फल प्राप्त होती है इसी प्रकार से भगवान नर्शिंग का बीज मंतरों में देवतां की जो है शक्तियां छुपी रहती है ये भगवान नर्सिंग का उक्र रूप है इनकी उर्जा अतेंदे शीग रवावसाली होती है सौम कमजुर दिल वाले, सौम हिर्दै वाले इस मंत्र का जाप ना करें ना इसका उप्यूग करें एदी वो करते हैं तो अपने गुरू की शरण में जाएं और गुरू जो दीच्छा लिये हैं गुरू के पासे इनका जो उग्रप्रवा है वो कुछ सांत हो जाता है इस बीज मंत्र में जो छा सब्द है छा से जो है नर्शिंग भगवान और राशे ब्रह्म सक्ति जो है न वो शक्ति सालिव उर्द्रकेष्टी ब्रहान अगुरूप और इसमें जो बिंदू लगा है वो दुख राने का आभान करता है नर्शिंग भगवान का जो उर्द्रकेष्व उगुरूप बाले हैं वो ब्रह्म सक्ति से युक्त हैं हे भगवान मेरे दुखों का नास करो मेरे शक्तिवों का बिनाश करो इसके लिए भाईयो आपसे एक बिना है कि जो है सामन शादक जो है इससे दूर रहें और इसका आप जाप करें भगवान को जो है मीठा है फल है फूल है लगन से हृदय से सच्चे मन से इस बीज मन्त के प्रती भगवान नर्षण के प्रती जो है सच्ची स्रद्धा भाव जिसके अंदर होगा वो मंतर अतिश्चीग जागरित हो जाएगा और हर प्रकार के आपके शत्रूं का बिनाश करेगा दुखों का नाश करेगा तो भगवान नर्शिंग की आपकी उपर अतिक्रपा होगी सर्थ प्रकार का आपको बल और प्राक्रम प्राप्त होगा बस उनसे हृते से प्राथना करें तो भगवान नर्शिंग बहुत ही जल्दी आपको उपर प्रशन होके आपके मंत्र में जो है अद्वत सक्ती दे देंगी इसके जाप करने से ही आपको पहले दिन ही जाप करने से एक अजीब सा बाइब्रेशन एक अजीब सा करेंट आपके अंदर दोलने लगेगा तो आप जो है च्रोम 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 इसको जो हैं डिक्ट सेक्शन बाक्स में लिख देंगे, इसको आप जाप करें और भगवान नर्शिंग की किर्पा प्राप्त करें। जै महाकारी।